Hello friend, popular TV serial Udhne Ki Asha के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि देशमुख निवास में हुआ बड़ा हंगामा और बवाल तो वहीं नकली पुलिस को देख थर थर कांपा तेजस और उगला अपने मुंह से चोरी का सारा सच। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां रोशनी घूमने के चक्कर में तेजस से टिकट्स बुक्स करने के लिए कह देगी तो वहीं तेजस रोशनी का दिल रखने के लिए हाँ तो कह देगा, लेकिन उसके पास टिकट्स बुक करने तक के पैसे नहीं होंगे। जहां तेजस सोच सोच के परेशान हो रहा होगा कि आखिर वो करे तो क्या करे, कि तभी उसे याद आएगा कि बाबा अभी फ़िलहाल में एक लाख रुपए लाए थे, क्यों ना मैं उन्हें ही ले लूँ। तो वहीं तेजस चोरी छुपे रेणुका के कमरे में जाएगा और चुपके से लॉकर में से सारे पैसे चुरा लेगा। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां रेणुका जब अपने कमरे में आएगी तो उसे पता चलेगा कि उसके लॉकर में से तो पैसे गायब हैं। तो वहीं रेणुका बिना सोचे समझे ही साइली और उसके घर वालों पर चोरी का घटिया इल्ज़ाम लगा देगी, जहां अपनी मां पे झूठा इल्ज़ाम लगता हुआ देख साइली से शांत नहीं बैठा जाएगा। तो वहीं साइली अपनी माँ की आंखों में आंसू देखकर ये कहते हुए नजर आने वाली है कि चोरी तो हुई है, लेकिन असली गुनहगार कौन है मैं उसका पता ज़रूर लगा के रहूँगी। तो वहीं रेणुका साइली का मजाक उड़ाते हुए ये कहते हुए नजर आने वाली है कि वाकई ये तो बड़ी हैरानी की बात होगी, एक चोर खुद चोर को ढूंढ निकालने की बात कह रहा है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में आप देखेंगे कि जहां तेजस अपने मन ही मन सोच सोच कर खुश हो रहा होगा कि मैं तो इस घर का एक लौता कमाने वाला शख्स हूँ, मुझ पर तो किसी को भी शक नहीं जाएगा। तो वहीं साइली बड़ा ड्रामा करेगी, झूठ बोल के बाहर जाएगी और कहेगी कि मैंने पुलिस को कॉल कर दिया है, अब पुलिस वाले खुद ही पता लगा लेंगे कि चोरी आखिर किसने की है। जहां साइली के कहने पर नकली पुलिस की एंट्री हो जाएगी और पुलिस को देखकर तेजस डर से कांप उठेगा और सोचेगा कि कहीं पुलिस ने मुझे पकड़ लिया तो मेरा करियर बर्बाद हो जाएगा। तो वहीं नकली पुलिस वाले ये कहते हुए नजर आने वाले हैं कि चोर कौन है वो जल्द ही आप सबको पता चल जाएगा, क्योंकि लॉकर पे हमें चोर के फिंगरप्रिंट्स के निशान मिल चुके हैं। अब बस रिपोर्ट्स आते ही हम उसे जेल में डाल देंगे। जहां तेजस घबरा जाएगा और सच उगल देगा कि मैंने अपने किसी काम से पैसे लिए थे, मैंने कोई चोरी नहीं की है आई। तो वहीं दोस्तों रेणुका के सामने सच आएगा कि उसी के बेटे ने चुराए हैं उसके लॉकर से पैसे और कहानी में आएगा ज़बरदस्त मोड़। तो आप सब और अपडेट जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।